कहानी, अर्थ की लिप्सा। अर्थ की अधिक लिप्सा संकटों की आग में झोंक देती है। बहुत दिनों पूर्व की बात है, अयोध्या में एक क्षत्रिय निवास करता था। उसका नाम चूड़ामणि था। चूड़ामणि साहसी और वीर तो था, किंतु बड़ा गरीब था। उसने धन प्राप्त करने का बड़ा प्रयत्न किया, परंतु फिर भी भाग्य के साथ नहीं दिया। भाग्य में जब धन नहीं लिखा होता तो प्रयत्न करने पर भी नहीं मिलता। चूड़ामणि जब अपनी गरीबी से आकुल हो उठा तो उसने वन में जाकर तप के द्वारा शिवजी को प्रसन्न करने का विचार किया। उसने सोचा, शिवजी शीघ्र ही प्रसन्न होकर मनोभिलाषा पूर्ण कर देते हैं। उन्हें प्रसन्न करने के लिए अधिक परिश्रम नहीं करना पड़ता। चूड़ामणि वन में जाकर शिवजी को प्रसन्न करने के लिए तप करने लगा। शिवजी का एक दूसरा नाम आशुतोष भी है। आशुतोष का अर्थ है शीघ्र ही प्रसन्न होने वाले। एक दूसरा नाम है भोलेनाथ, अर्थात छल कपट से दूर, बहुत ही सरल और कोमल हृदय के। किसी को दुखी देखा नहीं कि प्रसन्न होकर उसे सब कुछ दे दिया। यही हाल चूड़ामणि का भी हुआ। तप करते हुए कुछ ही दिन बीते थे कि भोलेनाथ प्रसन्न होकर प्रकट हो उठे। बोले, तुम्हारी मनोभिलाषा पूर्ण होगी। कल प्रातःकाल बाल बनवाते, बनवाने के पश्चात नदी में स्नान करना और स्नान के पश्चात अयोध्या के मार्ग में चलना। मार्ग में जो साधु मिले, उसे डंडों से खूब पीटना। बस, तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो जाएगी। चूड़ामणि बड़ा प्रसन्न हुआ। दूसरे दिन सवेरा होने पर उसने वैसा ही किया, जैसा करने को भोलेनाथ ने कहा था। वो नदी में नहाकर हाथ में डंडा लेकर अयोध्या के मार्ग पर चलने लगा। कुछ ही दूर गया था कि चूड़ामणि को आगे आगे जाता हुआ एक साधु दिखाई पड़ा। वो जल्दी जल्दी चलकर साधु के पास जा पहुँचा और बिना चेतावनी दिए हुए ही उस पर डंडों की वर्षा करने लगा। आश्चर्य! दो चार डंडे पड़ने के पश्चात ही साधु तो अदृश्य हो गया। उसके स्थान पर सोने चांदी का ढेर लग गया। चूड़ामणि का हृदय हर्ष का सागर बन गया। वो सारे धन को उठाकर अपने घर ले गया। बड़े सुख से जीवन व्यतीत करने लगा। चूड़ामणि के इस कार्य को एक नाई देख रहा था। उसने देखा कि किस प्रकार चूड़ामणि ने एक साधु पर डंडे बरसाए और किस प्रकार वो साधु सोने चांदी का ढेर बन गया। उसके मन में लोभ उत्पन्न हो उठा। उसने सोचा, अधिक धन प्राप्त करने का ये ढंग तो बड़ा सरल है। यदि मैं भी ऐसा ही करूँ तो मुझे भी सोने चांदी का ढेर मिल सकता है।
दूसरे दिन सवेरे नाई भी हाथ में मोटा डंडा लेकर अयोध्या के मार्ग पर चलने लगा। संयोग की बात, एक साधु जाता हुआ दिखाई पड़ा। नाई साधु को देखते ही डंडा लेकर उस पर टूट पड़ा। उसके डंडों की चोट से साधु धरती पर गिर पड़ा और मर गया। साधु को मार डालने के अपराध में नाई बंदी बनाकर राजा के समक्ष उपस्थित किया गया। राजा ने उसे मृत्यु दंड दिया। नाई फांसी चढ़ तो गया, किंतु उसकी समझ में ये बात नहीं आई कि चूड़ामणि को क्यों साधु को मारने पर सोने चांदी का ढेर मिला और उसे क्यों मृत्यु दंड दिया गया। उसे कौन बताता कि चूड़ामणि ने तो भोलेनाथ के आशीर्वाद के साथ साथ साधु पर डंडे बरसाए थे, किंतु उसने तो केवल चूड़ामणि की नकल की थी। अर्थ की लिप्सा में जो लोग किसी की नकल करते हैं, उनका यही हाल होता है। कहानी से शिक्षा। धन प्राप्त करने की अधिक लिप्सा बुरी होती है। यदि किसी को बुरे मार्ग पर चलने से अधिक धन मिल रहा हो तो उसकी कभी नकल नहीं करनी चाहिए। धन के लिए किसी को सताना या किसी को दुख देना बुरा होता है। बुरे काम का फल सदा बुरा ही मिलता है। कहानी समाप्त।